प्रित्वी के हर कोने में आज हमें किसी ना किसी रूप में जीवन देखने को मिलता है लेकिन आज से 5 बिलियन साल पहले एक समय ऐसा भी था जब अर्थ अपने फॉर्मेशन फेज में था आज जिन पोल्स, पहाड और लेंड्सकेप का लुद्फ हम उठाते हैं उस दौर में ऐसा कुछ भी नहीं था धर्थी पर पन पे सबसे पहले माइक्रोबियल लाइफ के बात की कहानी तो हम सब कई बार सुनते आए हैं लेकिन आज की वीडियो में हम माइक्रोबियल लाइफ से पहले फॉर्म हुए अर्थ की क्रोणोलोजी पर बात करने वाले हैं हम जानेंगे की हमारी खुबसूरत नीलेगर की शुरुवात कैसे हुई प्रित्वी पर जीवन की उत्पत्ती कैसे हुई जानवरों का विकास कैसे हुआ डैनासोर कब दिखाई दिये और वो कहां से आये थे तो देर ना करते हुए चलिए अपनी प्रित्वी के इदिहास की सभी कड़ियों को जानने की कोशिश करते हैं लगभग 5 बिलियन साल पहले जब प्रित्वी का निर्माड भी नहीं हुआ था तब के अबल हमारे सूरज की फॉर्मेशन हुई थी और ये पूरी तरह स्टार डस्ट से घिरा हुआ था लेकिन असली कहानी तब शुरू हुई जब आउटर स्पेस में मौजूद कॉस्मिक डस्ट टाइट होकर एक साथ चोड़ने लगी जिसकी वजह से स्मॉल स्टोंस फॉर्म है और ये काफी रोचक और सिंपल प्रक्रिया थी जो काफी लंबे समय तक चरी लेकिन इसी प्रक्रिया ने प्लैनेट्स की फॉर्मेशन में एक बड़ी भोमिका निभाई ग्रैविटी ने इन स्टोंस को कई मिलियन सालों तक खीचा जिसके वजह से प्रिथवी एक बॉल के शेप में आ गई लेकिन अब भी प्रिथवी अपने असली स्वरूप में नहीं बनी थी इसे अभी भी कई सारी प्रक्रियाओं से होकर गुजरना बाकी था वो केवल अभी एक गर्म गोला थी जिसका तापमान 1200 डिग्री सेलसे से भी जादा था ये वो समय था जब प्रिथवी कार्बन डायोकसाइड और नाइट्रोजन के गुबार से भरी हुई थी तब तक ना तो हवा थी और ना ही कोई अट्मोस्फियर था यहां तक की एक ठोस सता का निर्मान भी नहीं हुआ था चारो और केवल लावा बह रहा था लेकिन इस सिती को बदलने में जादा समय नहीं लगा जल्दी ही एक ऐसी घटना हुई जिसकी वजह से हमारा ग्रह एक नए ग्रह से टकराया और ये टकराव इतना भारी था कि प्रिथवी से एक टुकड़ा तूट कर अलग हो गया जो आगे चल कर चांद कहलाया आज भले ही चांद प्रिथवी से काफी दूर है लेकिन अपने शुरुवाती दौर में हमारा चांद प्रिथवी के काफी करीब रोटेट करता था समय के साथ दूरी पढ़ती चली गई चांद भी ग्रैविटी के चलते कोलाकार श्रेट में फॉर्म हो गया लेकिन टकराव का ये सिलसिला अभी खत्म नहीं हुआ था 600 मिलियन साल बाद हमारी धर्ती को एक और फेश से गुजरना पड़ा जब सोलार सिस्टम में मौझूद मेटरोट्स भारी मातरा में धर्ती की ओर किरे सोलार सिस्टम के निर्मार्ट से बने हुए मेटरोट्स जब धर्ती की ओर आए तो वो अपने साथ पानी की कुछ मातराई भी ले कर आए कई मिलियन साल तक लगा था प्रित्वी पर गिरने की वज़े से वहां पानी की धेर सारी मातराई खटा हो गई वाटर बॉडिज ने प्रित्वी की तापान को 70 डिगरी तक कूल करने का काम किया लेकिन अभी भी प्रित्वी की सता काफी करम थी जिसे ठंडा करने का काम भी पानी ही करने वाला था आपको बता दे कि आज इस पानी को हम धर्ती पर इस्तिमाल करते हैं ये मिलियन सालों पुरा ना है और सबसे बड़ी बात है कि ये एक्स्ट्रा टेरिस्टियल वर्ल्ट से सम्मन्द रखता है यानि कि आमभाशा में कहीं तो पानी पृत्वी पर नहीं उपजा बलकि के जरिये मिला है शुरुआती दौर में धर्ती की रोटेशन स्पीड भी काफी जादा थे जो वक्त के साथ साथ धीमी पड़ती गई इसी की वजह से ओशन वाटर भी काम होता गया पृत्वी के बनने के 700 मिलियन साल बाद इसकी सता पूरी तरह पानी से कवर हो गई जमीन क तीरे इस प्रक्रिया ने रफ्तार पकड़ी और लावा से बनने वाले सतह ने जुड़ना शुरू किया ऐसे में पानी के अलावा प्रित्वी पर महाद वीपो का भी फॉर्मेशन हुआ तीन बिलियन साल बाद जब प्रित्वी एक ग्रह के रूप में फॉर्म हो गई तब भी मेटरोइट्स का प्रित्वी पर गिरना चारी रहा खास दोर पर जब मेटरोइट वांकेट समुदर में गिरा तो इसने पानी में अलग तरह के केमिकल्स को रिलीज किया जिसकी वज़स से कई रियक्शन हुए और पहले मैक्रोबियल लाइफ धर्ती पर फॉर्म हो गई सबसे पहले यूनी सेलुलर बैक्टेरिया ने पानी में जनम लिया कई मिलियन साल तक या बैक्टेरिया इसी फॉर्म में रहे लेकिन धीरे धीरे इन्हों ने अपनी तादात को बढ़ाया और समुन्दर के कोने कोने में फैल गए जैसे जैसे सूरज की रोशनी समुन्दर पर पड़ी तो पानी ने अबसॉफ करना शुरू किया सनलाइट की मदद से पहले माइक्रो और्गैनिजम्स ने काइरबन डायोकसाइड को पानी और ग्लूकोज में तोड़ा जिसकी वज़़से ऑक्सिजन का निर्माण हुआ माइक्रोबियल लाइफ की वज़़से ओशन वाटर ऑक्सिजन से भर गया समंदर में लाइफ के विकास के बाद अब एट्मोस्फियर की बारी थी कुछ समय बाद ऑक्सिजन ने उपर उठना शुरू किया और वातावरन के निर्माण में अपनी भूमी का निभाना प्रारंब कर दिया आप ये कह सकते हैं कि अगर पहली माइक्रोबियर लाइफ का विकास नहीं होता तो शायद हमें आज प्रित्वी का ये स्वरूप देखने को नहीं मिलता जीवन के पहले निशान के बाद हमारे ग्रह में कई बदलाव आए लेकिन खेर ये तो अभी सिर्फ शुरुवात थी धर्दी को अभी बहुत कुछ देखना बागी था इसी तरह दो बिलियन साल बीच जाने के बाद प्रित्वी पर ऑक्सिजन की मादरा काफी बढ़ गई और प्लैनेट की रोटेशन स्पीड में भारी कमी आई दिन बड़े होते चले गए और प्रित्वी पर वो सभी हालात पैदा हो गए जो किसी भी जीवन के लिए सबसे जरूरी थे देड़ बिलियन साल बाद जब सब कुछ शान्त हो गया तो पिखले लावा के चलते प्रित्वी की सता ने तूटना शुरूर किया शुरुवाती दौर में जमीन पूरी तरह से एक दूसरे से चूड़ गई थी लेकिन लावा के चलते प्लेट्स में मुव्मेंट स्टार्ट हुई जिसकी वजह से सभी सता ने तूटकर अलग-अलग महादुईपों का निर्मान शुरू कर दिया जहां एक तरफ सभी महाद पोल में बर्फ के गिरने का सिलसिला शुरू हो गया धीरे धीरे पूरा ग्रह बर्फ भी तीन किलोमेटर चौई लेर में ढग गया बर्फ इतनी जाधा थी कि स्पेस से प्रित्वी सफेद दिखाई देने लगी सूरत से आने वाली गर्मी भी सफेद बर्फ के चलते वापस आउटर स्पेस में रिफ्लेक्ट होने लगी लेकिन ये स्नो एज हमेशा के लिए धर्ती पर नहीं बनपने वाली थी प्रित्वी का कोर गर्म था इसलिए एक बार फिर वोल्कैनिक एरप्शन के चलते वातावरंड गर्म हो गया और फिर बर्फ पिखल गई और एक बार फि प्रित्वी का ताप मान एक एवरेज लेवल तक जा पहुंचा जो इंसान के रहने के लिए बिल्कुल परफेक्ट हो गया ग्रह का एर टेंपरेचर भी इसी स्थिती में आ गया लेकिन इस प्रक्रिया में स्नो एज में विक्सित हुए सभी बैक्टेरिया को मरना पड़ा के लेवल वही जिन्दा रह पाए जो 540 मिलियन साल से डी पोशन में रह रहे थे यह सभी बैक्टेरिया समय के सान साथ कई पड़ाओं पर एवॉल्व हुए पानी में ऑक्सिजन लेवल बढ़ने के साथ ही पहले मॉलक्स यानि की इनवर्टिब्रेट भी विक्सित हुए इसक पहले प्रिथी पर कभी भी नहीं बन पी थी पानी के अंदर पहले इंसेक्ट के साथ पहले प्रिडेटर का विकास हुआ जिन्हों ने अपने भोजन के रूप में ट्रीलोबाइट्स को खाना शुरू किया जीवों के सांसात महा सागरों में भी पेड़ पौधों ने अपन से वड़ा कारण सूरज की क्रिणों से पैदा होने वाली रिडियेशन थी लेकिन जल्दी ही समुंदर से निकलने वाली ऑक्सिजन ने रिडियेशन के साथ रियक्ट करना शुरू किया जिसकी वज़़से ओजन नाम की एक नई गैस का निर्मान शुरू हुआ इस गैस ने धीरे धीरे पूरे प्रित्वी को कवर कर लिया जिसकी वज़़से सूरज से आती हामफूल रिडियेशन ओजन लियर से अंदर नहीं आ पाई वक्त के साथ ओजन काफी मोटी होती चले गई जिस से 375 मिलियन साल पहले प्रित्वी की सतह पर पहले पौधे ने पनपना शुर मचलियों के फिंस जैसे पैर धीरे धीरे इवॉल्व हुए जिससे ये पानी से बाहर आकर जमीन पर रहने लगी बस इसी तरह बाकी वेजिटेशन का भी विकास हुआ लेकिन वो मचली ही थी जिसने 15 मिलियन साल पहले समुंदर को छोड़कर जमीन पर घर बनाया और धीरे धीरे इनके एवल्यूशन ने कई जानवरों का विकास किया सबसे पहले शुरुवात लैंड रेप्टाइल से हुए लेकिन इन में एवल्यूशन के चलते धीरे धीरे डैनासॉर्स की कई प्रजातिया हमें धरती पर देखने को मिली धरती पर हर्याली बढ़ने के साथ साथ जाइंट जंगलों का भी विकास हुआ और ये जंगल कई बड़े डैनासॉर्स का घर बन गया आप ये मालीजिए कि प्रकिर्ती एक ऐसे जीवन का आगाज कर चुका था जो हर दिन बदल रहा था और बहतर हो रहा था और धीरे धीरे ये फॉर्मेशन तब से लेके आज तक evolution का ही एक नतीजा है जिसके बाद हमें कई सारे जानवर और इंसान भी देखने को मिले पर अगर इस पूरी प्रकिरिया को मैं ब्रीफ करने लगा तो ये वीडियो काफी लंबी हो जाएगी अगर आप कहेंगे तो मैं इसका part 2 भी ज़रूर बताऊंगा इसलिए आप कमेंट evolution के पीछे एक गहरा इतिहास चिपा है evolution की race आज भी चारी है और अभी भी प्रकिर्टी उसी रफ्तार से evolve हो रही है